दोस्तों, आज इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि Angel one एप्लीकेशन से सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ से आप कैसे SIP स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप Angel one एप्लीकेशन में mutual fund में invest करना चाहते हैं और आप सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ से ही स्टार्ट करना चाहते हैं मंथली का, तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। कैसे करना है इस video में हम आपको बताएंगे। तो video आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। अगर आप सोच रहे हैं कि आप Angel one में SIP करें तो आप इस video को देख करके बहुत ही आसानी से SIP स्टार्ट कर सकते हैं सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में। कैसे करेंगे चलिए जानते हैं आज की इस video में। उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट है, अगर इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आप विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि इसी तरह नॉलेजफुल वीडियो आगे भी आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी से ये कहना चाहूँगा कि आप कहीं भी invest करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि एक बार प्रॉपर नॉलेज ले लें, तभी आप invest करें, नहीं तो आपका लॉस भी हो सकता है, क्योंकि मार्केट कभी अप कभी डाउन होता है। तो उसी हिसाब से दोस्तों आपको एनालिसिस कर लेना है, नहीं तो आपका उसमें लॉस भी हो सकता है। और सिर्फ ये एजुकेशनल पर्पस के लिए video बना रहा हूँ कि आप सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ से SIP कैसे कर सकते हैं आप Angel one एप्लीकेशन से। अगर Angel one का एप्लीकेशन आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो इसी video के डिस्क्रिप्शन में जाके आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही आप अपना अकाउंट कंप्लीट बना करके लॉगिन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे ही आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाता है तो आपके सामने कुछ ऐसा डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। अभी आप जैसे ही स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक बैनर चल रहा है जिसमें लिखा हुआ है स्टार्ट योर mutual fund. यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं start your mutual fund SIP with just hundred rupees. देखिए, सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में आप SIP स्टार्ट कर सकते हैं। तो सिंपली दोस्तों, आप यहाँ पे जैसे इन्वेस्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर आपको अलग-अलग mutual fund के फंड दिखाई देने लगते हैं। तो आप देख सकते हैं किसी में 29% पर ईयर, किसी में 31% पर ईयर, किसी में 25% पर ईयर। और यहाँ पे आप अपना अकॉर्डिंग जो भी आपका रिसर्च है, जो भी आपका नॉलेज है, उसी हिसाब से आपको फंड को चुनना चाहिए। किसी भी video में बताए गए आप अगर फॉलो करते हैं प्रोसेस को और अगर आप उसमें invest करते हैं तो आपका नुकसान भी हो सकता है। तो आप इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखें। यहाँ पे SIP with 500 का आपको टैब है, जिसमें 500 से भी आप SIP स्टार्ट कर सकते हैं। हाई रिटर्न पर क्लिक करके आप अलग-अलग फंड को चेक कर सकते हैं कि कौन सा फंड कितना मतलब रिटर्न दिया हुआ है, और इंडेक्स फंड पे क्लिक करके आप इंडेक्स फंड का चेकआउट कर सकते हैं। तो आज इस video में हम आपको बताएंगे कि हंड्रेड रुपीज़ से SIP कैसे कर सकते हैं। तो अलग-अलग कंपनी है, मैं चलिए कोई भी एक कंपनी को एग्जांपल के लिए ले लेता हूं और मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप इसी पे invest कीजिए। मैं यहाँ पे इस कंपनी को सेलेक्ट कर लिया।
जैसे आप इस पर सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे इंटर अमाउंट हंड्रेड रुपीज़ आ गया है। आप चाहे तो वन टाइम में भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, चाहे आप मंथली एसआईपी कर सकते हैं। यहाँ पे आप पे पे जाके पेमेंट कर सकते हैं। उससे पहले आप ऊपर में इस कंपनी के नाम पे क्लिक करके इसका ग्रोथ देख सकते हैं कि लास्ट तीन साल में जो इसका रिटर्न दिया है वो आप देख सकते हैं 28.82% दिया हुआ है एनुअली। इसके साथ में देख सकते हैं एक मंथ का क्या इसका रिटर्न है, थ्री मंथ का क्या रिटर्न है, सिक्स मंथ का क्या रिटर्न है, वन ईयर का क्या रिटर्न है। ठीक इस प्रकार से आप फाइव ईयर तक का देख सकते हैं और साथ में आप ऑल टाइम का भी देख सकते हैं। इसी के साथ में दोस्तों अगर मान लीजिए आपको थ्री ईयर का देखना है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा स्मॉल कैप में इसका जो रैंकिंग है वो भी आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए कैलकुलेट कैलकुलेट योर रिटर्न लिखा हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं टोटल वैल्यू अमाउंट यहाँ पे देखने को मिल रहा है और बता रहा है कि अगर हंड्रेड रुपीज़ अगर आप मिनिमम एसआईपी कराते हैं तीन साल के लिए तो आपका टोटल वैल्यू इतना होता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी इसका मंथली है, वन टाइम है, वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं और देख सकते हैं। बाकी इंटरेस्ट रेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसके नीचे ठीक आपको अलग आपको यहाँ पे फंड मिल जाता है। इसके साथ में आप अदर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके आप इसका अदर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, फंड मैनेजर पे क्लिक कर सकते हैं, हाई रिस्क या फिर इसका रेटिंग क्या है वो आप चेक कर सकते हैं, फंड होल्डिंग चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाता है जिससे आप इस टैब को यूज़ करते हुए आसानी से चेकआउट कर सकते हैं। देखिए अगर आपको लगता है कि इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए तो आप सिंपली इन्वेस्ट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। अब आपका जो भी पेमेंट मेथड है यहाँ पे, जैसे कि फ़ोन पे, गूगल पे, जो भी आप यूपीआई पेमेंट यूज़ करते हैं, इसमें भी पेमेंट करके आप आसानी से जो है अपना एसआईपी स्टार्ट कर सकते हैं। होम टैब पे क्लिक कीजिएगा। होम टैब पर क्लिक करने के बाद ऊपर में mutual fund में क्लिक कीजिएगा। Mutual fund में क्लिक करने के बाद नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे देखिए एसआईपी का, तो इस एसआईपी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे एसआईपी के, के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो जो भी आप एसआईपी करते हैं, एक्टिव एसआईपी कितना है, मंथली कितना है, वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और एसआईपी का जो भी यहाँ पे आपने इन्वेस्ट किया हुआ है जिस भी फंड में, वो उसका नाम देखने को मिलेगा। कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपका यहाँ पे दिखेगा कि आपका एसआईपी कौन सा है और नेक्स्ट आपका जो भी इंस्टॉलमेंट होगा, जो प्रीमियम होगा, वो पेमेंट कब कटेगा, वो डेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो जितना भी आप एसआईपी करते हैं उसका सारा आपको यहाँ पे काउंटिंग दिखेगा कि आपने एक एसआईपी किया है या दो या फिर तीन, वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा। और साथ में आप यहाँ से एसआईपी को मैनेज भी कर सकते हैं, इसे आप इनएक्टिव कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं, सब कुछ दोस्तों आपको यहीं से मैनेज करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो उम्मीद है आपको पता चल गया है कि कैसे आप Angel one एप्लीकेशन से सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ से आप एस I P start कर सकते हैं। आने वाले टाइम में हम आपको और भी वीडियो देंगे जिसमें बताएंगे कि एस I P को आप रिडीम कैसे कर सकते हैं, एस I P को आप कैसे मैनेज कर सकते हैं, किसी एस I P को आप कैंसिल कैसे कर सकते हैं। ये अलग-अलग वीडियो में हम आपको आगे बताते जाएंगे। तो अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है सब्सक्राइब करके जाइएगा। हम मिलते हैं फ्रेंड्स अगली वीडियो में। Thanks for watching.